हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं हिंदी कहानी बच्चों, हिंदी स्टोरी। तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो और आज हम पढ़ेंगे कहानी में कौन सी कहानी पढ़ेंगे बच्चों? घमंडी का सर नीचा। क्या बच्चों, घमंडी का सर नीचा।
नीचा।
तो चलो पढ़ते हैं। एक दिन एक जंगल में एक शेर रहता था। वे प्रतिदिन अनेक जानवरों को मारकर खा जाता था।
कैसे?
एक जंगल में एक शेर रहता था। वे प्रतिदिन अनेक जानवरों को मारकर खा जाता था।
कैसे?
खा जाता था बच्चों।
कैसे?
इसलिए जंगल के जानवरों की संख्या दिन प्रतिदिन कम होने लगी।
हम्म,
इससे जानवर बहुत चिंतित हो गए बच्चों, बहुत परेशान हो गए।
कैसे?
क्या करें? एक दिन जंगल के सब जानवर मिलकर उस शेर के पास गए और उन्होंने शेर से प्रार्थना की कि तुम प्रतिदिन केवल एक जानवर को ही खाया करो। हम लोग प्रतिदिन एक जानवर को तुम्हारे पास भेज देंगे। शेर ने उनकी इस प्रार्थना को स्वीकार कर लिया। एक दिन एक नन्हे खरगोश की बारी आई। वे बहुत चतुर था बच्चों, चालाक, होशियार।
हम्म
रास्ते में वे शेर से सदा के लिए छुटकारा पाने का उपाय सोचने लगा सोचने लगा।
क्या?
इसी उधेड़ बुन में डूबा वे शेर के पास देरी से पहुँचा। शेर को खरगोश पर बहुत क्रोध आया, गुस्सा आया बच्चों। उसने उसने खरगोश से देरी से आने का कारण पूछा तो खरगोश ने उत्तर दिया, महाराज, रास्ते में मुझे एक रास्ते में मुझे एक दूसरा शेर मिल गया था। वे मुझसे खा वे मुझे खाना चाहता था। वे मुझे खाना चाहता था, लेकिन मैं बड़ी मुश्किल से जान बचाकर आपके पास आया हूँ। जान बचाकर आपके पास आया हूँ। वे स्वयं को इस जंगल का राजा भी बता रहा था। वे स्वयं को इस जंगल का राजा भी बता रहा था। खरगोश की बात सुनकर शेर को बड़ा क्रोध आया, गुस्सा आया बच्चों बहुत।
क्या?
उसने तुरंत खरगोश को दूसरे शेर के पास ले जाने को कहा। खरगोश शेर को एक कुएँ के पास ले गया। उसने शेर से कहा कि इसी कुएँ में वे दूसरा शेर रहता है। शेर ने कुएँ में झांका तो पानी में उसे अपनी परछाई छाई दिखाई दी। उस परछाई को शेर ने दूसरा शेर समझा और जैसे ही वे उसकी ओर झपटा, वैसे ही वे पानी में डूबकर मर गया।
क्या?
पानी में डूबकर बच्चों वो मर गया, क्योंकि कुएँ में कोई शेर ही नहीं था। कुएँ में तो शेर की परछाई थी और शेर ने समझा कि ये दूसरा शेर है, इसलिए उसने छलांग मारी और वो पानी में गिर गया और मर गया बच्चों। वैसे ही वे पानी में डूबकर मर गया बच्चों।
पानी में।
अब सभी जानवरों ने चैन की सांस ली, क्योंकि बच्चों वो शेर बहुत ही गंदा था, सब जानवरों को परेशान करता था। जब वो मर गया तो सब जानवर खुश हो गए, बोले अब हमें कोई परेशान नहीं करेगा। तो बच्चों, आज की स्टोरी आपको कैसी लगी? अगर आपको हमारी स्टोरी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और एक थम्स अप देना। Thank you, bye bye.